अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी bakra Eid special mutton boti tikka की रेसिपी, वो जो बहुत ही टेस्टी बनेगा, सुपर डिलीशियस, सुपर टेस्टी बनने वाला है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना एक बार बनता है। जब आप एक बार ट्राई करेंगे तो आप इस रेसिपी के फ़ैन हो जाने वाले हैं। इतनी डिलीशियस ये बनती है और इसको बनाएंगे हम एक, एक स्पेशल टिक्का मसाला के साथ, जो इस रेसिपी की जान है। तो रेसिपी पसंद आए प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो SCBRIBE कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने सुपर डिलीशियस रेसिपी को कैसे बनाया। मटन बोटी टिक्का बनाने के लिए हमने यहाँ पर 600 ग्राम मटन ले लिया है और ये देखिए हमने इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में लिया है, मतलब मीडियम साइज़ की बोटियाँ कटवा लें आप इस तरह की। अब इसको हम वॉश करेंगे तो इसके लिए हमें ऐड करना है यहाँ पर हाफ टी स्पून नमक, थ्री टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे विनेगर। अगर विनेगर नहीं है तो आप एक लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है और अब इसको हमें कवर कर देना है एक घंटे के लिए, ताकि जो अपना ब्लड है, स्मेल है, वो ये रिलीज़ कर दे। तो आप इसको रेफ्रिजरेटर में रख सकते हैं। तो एक घंटा हो चुका था, ये देखिए बहुत सारा इसमें ब्लड वगैरह निकल गया है, जो भी स्मेल है इसकी निकल जाएगी। हम इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए तीन से चार बार हमने इसको अच्छे से वॉश कर लिया, इसका कलर एकदम वाइट हो गया है, कोई भी ब्लड वगैरह नहीं है इसमें, अच्छे से क्लीन हो गया है। तो यहाँ पर अब एक बोल लेंगे और इसको मैरिनेशन बनाएंगे। तो यहाँ पर दो टेबल स्पून हमने दही ऐड कर लिया है और वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टेबल स्पून पपीते का पेस्ट और वन टीस्पून यहाँ पर ऐड करेंगे हम कचरी पाउडर। ये मीट टेंडराइज़र है, आपको किसी भी लोकल ग्रोसरी स्टोर पर मिल जाएगा। वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देना है और वन टीस्पून टिक्का मसाला। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये बहुत ही स्पेशल टिक्का मसाला है, इससे आपके टिक्के जो है बहुत टेस्टी बनेंगे। और वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून लाल रेगुलर लाल मिर्च पाउडर जो घर में हम नॉर्मली यूज़ करते हैं, हाफ टी स्पून चाट मसाला पाउडर, वन टीस्पून कुटा हुआ धनिया, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, वन फोर टी स्पून अजवाइन ले लेना है। हाथों से थोड़ा सा इसको हम रब कर कर डालेंगे। तो ये सभी चीज़ें चले गए। अब इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक लेंगे हम वन फोर टी स्पून लीजिएगा, क्योंकि चाट मसाले में भी नमक रहता है। और एक टेबल स्पून यहाँ पर लेना है मस्टर्ड ऑयल। जो भी बारबेक्यू आइटम बनाएं आप उसमें इस तरह से मैरिनेशन में मस्टर्ड ऑयल ज़रूर ऐड किया करें, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें ऐड करेंगे हम वन फोर टी स्पून कलर ले लीजिएगा, फूड कलर। ये ऑरेंज फूड कलर है, आप चाहें इसको स्किप भी कर सकते हैं, बट अच्छा कलर आएगा। अच्छे से देखिए मिक्स कर लिया है, मैरिनेशन रेडी हो चुका है। अब इसमें हमें गोश्त ऐड कर देना है। तो हमने इसको एक स्ट्रेनर में डालकर रख दिया था ताकि इसका जो एक्स्ट्रा वाटर है वो निकल जाए।
और अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ। ये देखिए अच्छे से हमने इसको मैरिनेशन के साथ मिक्स कर लिया है। अब इसको कवर कर देना है। आप चाहें इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं या फिर आपको चार आप इसको चार से पाँच घंटे ज़रूर रखिएगा, रेफ्रिजरेटर में रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने ओवरनाइट रखा हुआ था। अच्छे से अगर हम ज़्यादा टाइम तक रखते हैं तो बहुत अच्छे फ्लेवर आ जाते हैं। तो यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया, इसमें कोई ऑयल वगैरह ऐड नहीं करना है। अब इसमें हमने जो बोटियाँ हैं वो इसमें ऐड कर देनी है, इसको कवर कर देना है हाई टू मीडियम फ्लेम पर बीस मिनट के लिए। और बीच में आप इसको चेक करते रहें ताकि ये जले ना, क्योंकि जो पानी रिलीज़ करेगा ये उसी में पक जाएंगे, अच्छे से गल जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ट्वेंटी मिनट हो चुके थे, अच्छे से ये देखिए पक चुके हैं। अब इसमें जो भी आप इसको, आपको ग्रेवी दिख रही है वो हाई फ्लेम पर हम इसको ड्राई करेंगे। इस तरह से देखिए अच्छे से हो चुका है। तो फ्लेम को यहाँ पर बंद कर देना है और ये हाफ डन हो चुके हैं। अब इसमें इसको हम देखिए एक ग्रिल लेंगे, इस तरह की कोई भी जाली ले लें और इसमें हमने जो बोटियाँ बनाकर रखी हुई हैं वो ऐड कर देनी है, अच्छी तरह से इस तरह से लगा देनी है। अगर आपको हमारी बकरीद से रिलेटेड कोई भी रेसिपी चाहिए, मटन कोरमा, मटन बिरयानी, मटन पुलाव, तो वो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए हमने इस तरह से फ्लेम को हाई करना है और एक साइड से एक से दो मिनट इसको अच्छे से स्मोक देना है, मतलब इसको ग्रिल कर लेना है। ये देखिए इस इस तरह से अच्छे से कलर आ जाए। अगर आप बारबेक्यू के ऊपर बना रहे हैं तो फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है ये सब करने का, क्योंकि हम इसको ऐसे ही बना रहे हैं बिना बारबेक्यू के। अब इसमें ऐड करेंगे हम देखिए दो से तीन टेबल स्पून मेल्टेड बटर, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, एक्स्ट्रा फ्लेवर आ जाएगा। और एक लेमन जूस ऐड कर लीजिएगा या फिर जितना खट्टा आप खाना पसंद करते हो उतना ऐड कर लीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए बहुत टेस्टी बनेंगे, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसमें हमें एक लास्ट टच देना है, तो हमने यहाँ पर एक कोल गरम कर लिया है, स्मोक देना है और थोड़ा सा बटर, घी या फिर ऑयल ऐड कर सकते हैं। अब इसको स्मोक देना है, कवर कर देना है एक मिनट के लिए। आप जितना इतना इसका स्मोक पसंद करते हैं उतनी देर इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक मिनट हो चुका है। अब इसको रिमूव कर देंगे और चटनी तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने वन हैंडफुल हरे धनिया ले लेना है और आधा मुट्ठी पुदीना ले लेना है, दो हरी मिर्च, आधा इंच का अदरक का टुकड़ा, चार लहसुन के जवे और कुछ पाउडर मसाले लेना है। वन फोर टी स्पून ज़ीरा powder, one four teaspoon chaat masala powder, one four teaspoon आमचूर पाउडर, वन फोर टी स्पून काला नमक और वन फोर टी स्पून सफ़ेद नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। एक लेमन जूस और एक टेबल स्पून यहाँ पर हम दही ऐड करेंगे और इसकी एक बारीक सी चटनी पीस लेना है।
तो ये देखिए हमारी ये चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। ये बारबेक्यू के आइटम के साथ जाती है किसी भी, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही टेंडर सा ये टिक्का बनकर रेडी हुआ है। तो इस रेसिपी के, इस चटनी के साथ ये रेसिपी बहुत अच्छी जाती है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बकरा ईद पर ये रेसिपी ट्राई करना तो बनता है। और जब भी आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SCBRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।